भारतीय जनता पार्टी के मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री रहे mohan yadav को मुख्यमंत्री बनाकर यूपी और बिहार में मिशन दो हज़ार चौबीस के लिए एक बड़ा दांव खेला गया है। उत्तर प्रदेश में वर्ष दो हज़ार सत्रह में पंद्रह वर्ष बाद गैर यादव गैर जाटव की आंतरिक रणनीति अपनाकर सत्तारूढ़ हुई भाजपा का ये नया पैतरा उत्तर प्रदेश में Samajwadi Party और बिहार में राष्ट्रीय जनता दल के वोट बैंक पर कितना असर डालेगा, ये काबिले गौर होगा। लेकिन इतना तो जरूर है कि ये उन्हें चिंता में जरूर डालेगा। भाजपा लोकसभा के दो हज़ार चौबीस में होने वाले चुनावों में इस फैसले के जरिए दोनों राज्यों में जाति को सर्वोपरि रख परिवारवाद की राजनीति करने वाले दलों के खिलाफ इस हथियार का इस्तेमाल करे तो कोई हैरत नहीं। यूपी में Samajwadi Party के पैर जमाने के बाद से ही ये सियासी मान्यता रही है कि यादव वोट भाजपा को अपेक्षाकृत कम मिलता है। इसकी मुख्य वजह सपा मुखिया मुलायम सिंह यादव का यूपी में मजबूत सियासी चेहरा भी होना था। हालांकि माना जाता है कि वर्ष दो हज़ार चौबीस और दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनावों में ये मिथक भी टूट गया। ये कहना गलत ना होगा कि जिस तरीके से बीते विधानसभा चुनाव में अखिलेश ने मध्य प्रदेश में पैर जमाने की कोशिश की है, उससे मिशन दो हज़ार चौबीस के लिए भाजपा को सतर्क रहने के संकेत दिए गए थे। मध्य प्रदेश में सपा लंबे समय से चुनाव लड़ती आई है। मुलायम सिंह यादव के नेतृत्व में सपा ने मध्य प्रदेश में वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में सात सीटें जीती थी। ये बात दीगर है कि पार्टी ने mohan yadav के पैतरे के जरिए न केवल मध्य प्रदेश में यादव समाज को संदेश देने की कोशिश की है, बल्कि यूपी और बिहार में भी यादव समाज को साधने की कोशिश की है। वहीं मध्य प्रदेश में सपा मुखिया Akhilesh Yadav के लिए मिशन दो हज़ार चौबीस के लिए राह और भी मुश्किल कर दी गई है। भाजपा को हमेशा से ये टीस सालती रही कि ओबीसी में खासतौर पर यादव जाति उनको वोट क्यों नहीं देती। पार्टी ने इस मिथक को दूर करने के लिए भूपेंद्र यादव को दो हज़ार सत्रह में यूपी में विधानसभा चुनाव के दौरान महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी। कई यादव नेताओं जैसे एटा के हरिनाथ यादव को राज्यसभा भेजा और गिरीश चंद यादव को मंत्री बनाने के साथ युवा नेता सुभाष यदुवंश को भारतीय युवा मोर्चा का नेतृत्व सौंपा। उन्हें एम एल सी भी बनाया गया। वर्ष दो हज़ार बाईस में चुनाव से पहले कभी Samajwadi Party के करीबी रहे सुखराम यादव के परिवार से भी पार्टी ने नजदीकियां बढ़ाई। मध्य प्रदेश में यादव समाज को साधते हुए यूपी और बिहार में भी इस फैसले के जरिए पार्टी ने परिवारवाद की राजनीति करने वाले सियासी दलों को करारा झटका दिया है। निसंदेह ये फैसला मिशन दो हज़ार चौबीस के लिए दूर की कौड़ी साबित होगा।